jeevan utsah news की आज दिन भर की दस बड़ी खबरों में आपका स्वागत है।
हिमाचल में लगे भूकंप के तेज झटके, घरों से बाहर निकले लोग। हिमाचल प्रदेश में मंगलवार देर रात करीब दस बजकर सत्रह मिनट पर भूकंप के तेज झटके महसूस किए गए। इस दौरान लोग अपने घरों से बाहर निकल आए। भूकंप के झटके प्रदेश के अधिकतर जिलों में महसूस किए गए हैं। हालांकि भूकंप से किसी तरह के नुकसान की सूचना नहीं है। भूकंप का केंद्र अफगानिस्तान के हिंदुकुश क्षेत्र में जमीन के अंदर एक सौ छप्पन किलोमीटर की गहराई पर था। भूकंप की तीव्रता रिक्टर पैमाने पर छह दशमलव छह रही। फ्रांस की कंपनी के सहयोग से पांच शहरों में पेयजल और स्वच्छता सेवाओं में होगा सुधार। हिमाचल प्रदेश के पांच शहरों में फ्रांस की कंपनी के सहयोग से पेयजल और स्वच्छता सेवाओं में सुधार किया जाएगा। मंगलवार को इस बाबत विधानसभा परिसर में प्रदेश सरकार ने Agence Française de Development A F D के साथ आठ सौ सत्रह दशमलव बारह करोड़ का समझौता ज्ञापन हस्ताक्षरित किया। इसके तहत मनाली, बिलासपुर, पालमपुर, नाहन और करसोग में बेहतर मल निकासी सुविधाएं विकसित की जाएंगी। मनाली और पालमपुर की पेयजल आपूर्ति में सुधार किया जाएगा। हिमाचल के छह जिलों में होगी मुलेठी की खेती, पायलट स्तर पर शुरू होगी योजना। हिमाचल प्रदेश में अब मुलेठी की खेती शुरू होगी। इसके लिए पायलट स्तर पर योजना शुरू की जाएगी। इसके तहत हिमाचल प्रदेश के छह जिलों को शामिल किया गया है। इसमें हमीरपुर, बिलासपुर, कांगड़ा, सोलन, ऊना और सिरमौर जिला शामिल हैं। जिला हमीरपुर के नदौन का क्षेत्र और जिला ऊना के साथ लगते क्षेत्र को चयनित किया गया है। माता बाला सुंदरी मंदिर में चैत्र नवरात्र मेले शुरू, श्रद्धालुओं की लगी लंबी कतारें। उत्तर भारत की प्रमुख शक्तिपीठ माता बाला सुंदरी मंदिर त्रिलोकपुर में चैत्र नवरात्र मेलों का बुधवार से आगाज हो गया है। उपायुक्त राम कुमार गौतम ने परिवार सहित मंदिर के गर्भगृह में पूजा अर्चना में भाग लिया। इस दौरान उपायुक्त ने पंद्रह दिवसीय मेले में लोगों से प्रशासन व पुलिस को पूरी तरह से सहयोग करने का आग्रह किया। इनएक्टिवेटेड इन्फ्लुएंजा वैक्सीन के नौ बैच को सी डी एल कसौली से ग्रीन टिक। देश में इन्फ्लुएंजा के बढ़ते मामलों के बीच इनएक्टिवेटेड इन्फ्लुएंजा वैक्सीन के नौ बैच को सेंट्रल ड्रग्स लेबोरेटरी कसौली से ग्रीन टिक मिला है। अब तक नौ बैच को सी डी एल ने पास कर कंपनी को भेज दिया है। अब कंपनी इन बैच को बाजार में उतारेगी। बुखार, जुकाम जैसे लक्षणों से पीड़ित बच्चों और वयस्कों को इस वैक्सीन से फायदा मिलेगा। कीर्तपुर नेरचौक फोर लेन पंद्रह मई तक होगा तैयार, पी एम मोदी कर सकते हैं उद्घाटन। हिमाचल प्रदेश के लिए पर्यटक की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण परियोजना कीर्तपुर नेरचौक फोर लेन का निर्माण कार्य पंद्रह मई को पूरा हो जाएगा। राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण मंडी के परियोजना निदेशक ने केंद्रीय परिवहन मंत्री नितिन गडकरी को पत्र लिखकर इस बारे में सूचित किया है। परियोजना का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कर सकते हैं।
जंतर मंतर पर चार अप्रैल को विरोध प्रदर्शन करेंगे तीन राज्यों के सेब उत्पादक। तीन राज्यों के सेब उत्पादक चार अप्रैल को दिल्ली में जंतर मंतर पर विरोध प्रदर्शन करेंगे। सेब की खेती को बचाने के लिए हिमाचल, कश्मीर और उत्तराखंड के बागबानों के साझा मोर्चा Apple Farmers Federation of India के आह्वान पर यह प्रदर्शन होगा। प्रदर्शन में तीनों राज्यों के सात सौ से आठ सौ बागबान शामिल होंगे। हिमाचल के शिमला, किन्नौर, कुल्लू, मंडी और सिरमौर जिले की बाईस ब्लॉक कमेटियों के सदस्य दिल्ली रवाना होंगे। जिला सिरमौर में बाईस मार्च से तीन अप्रैल तक पोषण पखवाड़े का होगा आयोजन। जिला सिरमौर में बाईस मार्च से तीन अप्रैल तक पोषण पखवाड़े का बड़े पैमाने पर आयोजन किया जाएगा। इस दौरान शिक्षण व व्यावसायिक संस्थानों, पंचायतों, आंगनबाड़ियों तथा किसानों में परंपरागत अनाज की पैदावार तथा इसके उपयोग के बारे में व्यापक जागरूकता उत्पन्न की जाएगी। घुमारवीं के कार्तिक ने टेबल टेनिस में जीता स्वर्ण पदक। हिमाचल प्रदेश के बिलासपुर जिले के घुमारवीं के सेऊ गांव के कार्तिक ने व्हील चेयर पर मौजूदा परिस्थितियों की चुनौती को स्वीकार करते हुए राष्ट्रीय टेबल टेनिस प्रतियोगिता में गोल्ड मेडल जीता है। चौदह से सत्रह मार्च तक मध्य प्रदेश के इंदौर में हुई U T T national para table tennis प्रतियोगिता में कार्तिक ने गोवा के प्रतिद्वंदी को शून्य के मुकाबले सीधे तीन सेटों से हराकर स्वर्ण पदक जीता। लाहौल में छियासी दिनों के बाद दो कोरोना पॉजिटिव मामले। हिमाचल प्रदेश की लाहौल घाटी में छियासी दिनों के बाद बुधवार को दो लोगों के कोरोना टेस्ट की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र सिस्सू में क्षेत्र की एक महिला और ठोलंग स्वास्थ्य केंद्र में एक व्यक्ति के कोरोना टेस्ट की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। दोनों संक्रमितों को होम आइसोलेट कर दिया है।